Hi friends, welcome to my channel. आज मैं आप सबके लिए भुट्टे से बनी एक अलग रेसिपी लाई हूँ, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार है और इसे आप कभी भी बना के खा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। चार पीस मक्का के दाने को एक बाउल में निकाल लिया है। एक कटोरी मक्का के दाने को अलग रख लेंगे। और बाकी को ग्राइंड कर लेंगे। अब मक्का को ग्राइंड कर लिए हैं तो एक बर्तन में निकाल लेंगे। मक्का के दाने को डाल देंगे। बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे। दो बारीक कटा हुआ प्याज को डालेंगे। एक छोटी कटोरी बेसन डालेंगे। एक चम्मच मिर्च पाउडर डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। अब सबको अच्छे से मिला देंगे। बरसात के मौसम में भुट्टा बहुत आता है। नॉर्मली लोग भुट्टे को उबाल के या भून के खाते हैं। अच्छे से मिक्स हो गई है तो एक कढ़ाई में तेल ले लेंगे। तेल गरम हो गई है। हाथों में तेल लगा के भुट्टे के मिक्सचर को लेंगे ताकि तेल में डालते समय वो इजीली निकल जाए और हाथों में चिपके नहीं। इसी तरह से हाथों में तेल लगाते हुए एक एक करके डालते जाना है। कढ़ाई में जितनी जगह हो उतने ही डालें। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें, उससे आप मेरी नई वीडियो पहले देख सकते हैं। मीडियम फ्लेम में ही इसे हमें लाल करना है। कॉर्न का पकोड़ा रेडी है तो इसे एक झारे से निकाल देंगे। अब मैं आपको प्लेटिंग करके दिखाऊंगी।
लग रही है ना डिलीशियस? अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.